आप सबका हमार प्रणाम। हम श्री रामचंद्र शुक्ल, आचार्य पंडित रामचंद्र शुक्ल की परपोती वंदना तिवारी बाटी। हमरे बाबूजी मतलब हमार पिताजी श्री राजेश दत्त शुक्ल हम सबका बब्बा जी के बारे में, आचार्य पंडित रामचंद्र शुक्ल जी के बारे में बहुत सारी कहानी सुनावत रहन। उनमें से एक कहानी बा सैयद की लुआटी। आज हम सबई के बीच में उई कहानी साझा करब। उ कहानी ऐसन बा, एक लंबा अरसा अगौना माँ गुजारे के बाद सन 1885 ईस्वी में आचार्य पंडित रामचंद्र शुक्ल माने हमार बब्बा के बाबूजी पंडित चंद्रबली शुक्ल के मन अगौना में नहीं लाग। उनके अरबी फारसी के पढ़ाई पूरी हो गई रही। गांव में माँ बेकार पड़ा रहा उनका नीक नहीं लागत रहा। यह बरे पंडित जी के पं, पंडित यह बरे पंडित जी जिला के बड़े डॉक्टर सिविल सर्जन के दफ्तर में नौकरी कैले हन। सन अठारह सौ सतासी में इटावा जिला में सुपरवाइजर कानूनगो बन गए बब्बा के पिताजी माने पंडित चंद्रबली शुक्ल। सन अठारह सौ इक्यानबे ईस्वी में हमीरपुर के राठ तहसील में उनका तबादला हो गए। राठ में चंद्रबली शुक्ल का मन मुताबिक घर नहीं मिला। बहुत देर के बाद कस्बा के एक छोर पर उनका एक बड़ा मकान मिला जिसका किराया रहा पांच रुपया महीना। सब जन ऊ मकान का भूतहा कहत रहेन, मनहूस बतावत रहेन, ले, लेकिन मकान पसंद करे के बाद ओए ठाट से रहे लागिन उनमें उन मकान में। ई दुनिया में सब तरह के लोग रहत हैं। ऐसन जन भी अहन जौन अंधविश्वास में डूबा रहत हैं। ऐसन जन के बारे बड़े भूतहा मकान में कौनो बाधा का रहब बहुत बड़ा करिश्मा रहन। कछु जने कौनो न कौनो बहाना बनाई के कौनो न कौनो बात कही के सबका डरावे के कोशिश में रहत रहेन। एक तरफ हितैषी बन के पंडित चंद्रबली शुक्ल जी का समझावत रहेन, तन्नी से पैसा के बरे परिवार का इतना बड़ा परिवार का खतरा में जिन रखा। पड़ोस के मेहरारुअन चंद्रबली जी के माता और मेहरारू को बतावत रहीन, मकान में एक सैयद का भूत रहत है।
वह दो ही महीना से ज्यादा कहू का रहे नहीं देत। कौनो न कौनो बहाना बनाए के, कौनो न कौनो तरह से परेशान कई के भगाए देता है, नहीं तो बीमारी के बहाने जान लई लेत है। पंडित चंद्रबली शुक्ल भूत प्रेत जादू टोना ओझाई कछु नहीं मानत रहे। उनका माता जी ई सब में विश्वास नहीं करत रही, जेकर परिणाम ई भवा कि लड़का रामचंद्र के कान सैयद के कहानी सुन सुन के सुन सुन के सुनत सुनत पक गए। पड़ोस के पुरनिया लोग बतावत रहें कि रोज बारह बजे रात में जो पड़ोस के पुरनिया लोग रहें, जो बुढ़वन रहें, वो बतावत रहें कि रात के रोज रात के बारह बजे के बाद में ऊ सैयद की प्रेतात्मा एक हाथ में कुरान और दूसर के हाथ में तलवार लेके निकलत है और कुछ देर तक आंगन में नाच कूद के गायब हो जात है। ओकर मूड ऐसे लागत है जैसे आग की लपट, जैसे उनमें से आग निकलत है। ई तरह से बाहर सैयद के दुख और घर में भूत प्रेत का ना माने के कारण उनकर पिता और उनका पितामही दादी भूत प्रेत में विश्वास नहीं करत रहीन, तो उनका भूत प्रेत के ना माने के कारण लड़का रामचंद्र पे प्रभाव ई पड़ा कि ओए लोक मत का साबित करे के निश्चय कर लिहन। वो सोचिन ई हम साबित करके रहा कि भूत प्रेत कछु नहीं होता है। एक दिन जब सब जने सोए के उठिन तो आओ रामचंद्र लड़का जो रहिन वो चुप्पे से उठेन रतिया का और एक लिहन मच्छरदानी का डंडा, लंबा का डंडा लिहन, उनमें एक लपेटन चीथड़ा, कुछ कपड़ा कतरन उनमें लटपेटन चिथड़ा लपेटन और ओका पूरा मट्टी के तेल में बोर के, मट्टी के तेल में तर कई के ओका बारह बजे रात में तनिक देर के बरे आंगन में रात में दोनों हाथ से ऊपर लई के चक्कर काटे लागेन, पूरा आंगन में चक्कर काटे। रात में बारह बजे जब सब जने सोवत रहे तो लड़का रामचंद्र ओका हाथ में लई के उलुआटी पूरा आंगन में चक्कर काटे। दूसरा दिन जब दूसरा दिन हुआ, सबेरे सबेरे मोहल्ला में जाके सबई का बताइन, दादा के बताइन, दादी के बताइन, काका के बताइन, काकी के बताइन, सब जने का बताइन कि हम सैयद की लुआठी देखन है, रात के हम सैयद की लुआठी देखन है।
दूसर दिन जब वो आपन बात दोहराएं, वो बार बार आपन बात दोहरावत रहेन कि हम सैयद की लुआठी देखन आए, रात में बारह बजे सैयद आए रहा, सैयद की प्रेतात्मा आए रहे। तो सबका वो बतावत रहेन, दोहरावत रहेन। तो अब ऊ रात में सब जने आपन आपन घरे से झांकत रहेन, सब जने आपन आपन खिड़की से देखे लागेन कि सबई चाहत रहेन सैयद की लुआठी देखे के, सबई ऊ प्रेतात्मा का दर्शन करे के चाहत रहेन। डर डराए के सब झांकत रहेन अपन अपन खिड़की से, अपन अपन बालकनी से। सवेरे होते बहुत हल्ला भवा, लेकिन शुक्ल जी पे कौनो प्रभाव नहीं पड़ा। पूरा मोहल्ला में, पूरा जगह में हल्ला हो गवा कि ऐसा प्रेतात्मा रामचंद्र लड़का रामचंद्र चंद्र देखे है। ई बहुत हल्ला भवा। ओकर ई भवा किस्सा। और जब बाद में जब लड़का रामचंद्र बड़ा हो गवा, तब जब बहु जब कभू बाल विनोद या भूत प्रेत की चर्चा होत रही, तब पंडित रामचंद्र शुक्ल ई किस्सा सुनावत रहेन। बहुत मजा में सुनावत रहेन सबई का कि भूत प्रेत कछु नहीं होते और सैयद की लुआठी लईके हम सबका डरावत रहे बचपन में। तो ई उ किस्सा सुनावत रहेन सबका और सब बहुत मजा लेत रहेन। जब बाल विनोद की बात आवत रही या जब भूत परेतन पे चर्चा होत रही, तब आचार्य रामचंद्र शुक्ल जब बड़ा हो गए तो ई किस्सा सबई का मजा ले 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 लेके सुनावत रहे। और उनके यह बतावत रहेन कि उनकर पिता पंडित चंद्रबली शुक्ल और पितामही जेका वो दूधू कह के बुलावत रहेन, उन उनका जो अविश्वास रहा भूत परेतन पर, ओझा झाड़ फूंक पर, ओकर उन पर इतना गहरा प्रभाव पड़ा कि उ कबहू हल्का नहीं बवा, उ उनकर संस्कार में रच बस गवा। ई रहा ई ई रहा किस्सा सैयद की लुआटी। ई किस्सा हमार पापा, हमार पिताजी प्रोफेसर राजेश दत्त शुक्ल हमका अक्सर सुनावत रहेन और बहुत किस्सा इससे जुड़े हुए सुनावत रहेन, अक्सर सुनावत रहेन। तो ई रहा एक किस्सा सैयद की लुआटी।